Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं निहारिका। इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाली हूं BEST प्रोडक्ट्स जो कि 2023 लॉन्च है और ये वर्थ the money है। मैंने इनको यूज़ किया है, मतलब मैंने जब NEW LAUNCH थे तब तो मैंने रिव्यू किया था, लेकिन उसके बाद भी मैंने इनको यूज़ किया और एक तरीके से ये अब मेरा हमेशा के प्रोडक्ट्स हो चुके हैं। मैंने हमेशा यूज़ करती हूँ, एक तरीके से फिक्स हो चुके हैं। अगर मुझे उठाना है तो मैं इन्हीं को उठाती हूँ और ये सीरियसली वर्थ the money है, ठीक है। तो वैसे भी अब फेस्टिव सीज़न है, बहुत ज़्यादा सेल है, तो ऐसे में मुझे लगता है मुझे वो प्रोडक्ट ज़रूर आपके साथ शेयर करने चाहिए जो मैं पर्सनली भी हर दिन यूज़ करती हूँ और एक तरीके से मेरे मोस्ट फेवरेट हैं। तो यहाँ पे मेरे पास कुछ ऐसे ही प्रोडक्ट्स हैं जो कि मैं आपको 100% रिकमेंड करूँगी, मतलब आपको ज़रूर ज़रूर ट्राई करना चाहिए। वैसे तो बहुत सारे हैं, मतलब बहुत हद तक मैंने अपना MAKEUP में जो यूज़ होने वाले प्रोडक्ट्स हैं बहुत हद तक चेंज कर दिए हैं, लेकिन फ़िलहाल मैं थोड़े से यहाँ पे दिखा रही हूँ, बाकी बात मैं आने वाले वीडियोस में दिखाऊंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो, let's start. जो सबसे पहला प्रोडक्ट है वो है प्राइमर। ऐसे तो मेरे पास इतने सारे प्राइमर है, लेकिन जब भी मुझे यूज़ करना होता है मैं हमेशा ही इसे यूज़ करती हूँ, क्योंकि कहीं ना कहीं ये मेरे स्किन टाइप को सबसे अच्छे से सूट होता है। मैं बात करूँ NYX के मार्शमेलो प्राइमर की। I know ये हल्का सा कॉस्टली, लेकिन सेल में आपको अच्छे प्राइस में मिल जाएगा, अच्छा खासा डिस्काउंट मिल जाता है। और मेरे पास जितने भी प्राइमर है, मतलब महंगे से महंगे, सस्ते सस्ते, मेरा हाथ इसी पे ही जाता है, क्योंकि जो इसका टेक्सचर बहुत ही क्रीमी, बहुत ही क्रीमी। जैसे आप अप्लाई करेंगे ऐसा लगेगा आपने कोई मॉइस्चराइजर अप्लाई कर लिया, तो थोड़ा बहुत भी जो कसर रह जाती है स्किन को प्रेप अप करने की, वो ये कंप्लीट कर देता है और आपको अच्छा खासा हाइड्रेशन मिलता है। उसके बाद आपकी स्किन एक्चुअली बहुत ही, जो टेक्सचर है बहुत ही सॉफ्ट कर देता है। जैसे मार्शमेलो का टेक्सचर होता है सॉफ्ट सा, वैसे ही सॉफ्ट और ब्लर लुक कर देता है। थोड़ा बहुत कुछ भी अनइवन है, टेक्सचर सा है, उसे स्मूथ आउट कर देता है। तो मैं इसे अच्छे से अपने फेस पे, अपने यहाँ जो होता है हर जगह अप्लाई करती हूँ और एकदम एक तो मेरे फेस को हाइड्रेट करता है, ये अंदर तक सिंक हो जाता है और मुझे फुल आउट जितना देर भी मैं MAKEUP करके रखती हूँ मुझे मेरी स्किन ड्राई नहीं फील होती अंदर से, मेरी स्किन अंदर से हाइड्रेटेड ही रहती है। तो एक्चुअली मुझे एक बहुत ज़्यादा पसंद है, ठीक है। तो ये उनके लिए प्राइमर है अगर आप ड्राई स्किन है, कॉम्बिनेशनल स्किन है, ठीक है, और आपको सॉफ्ट ब्लर लुक चाहिए पर आप थोड़ा बहुत भी टेक्सचर आप चाहते हो उसको भी ये स्मूथ आउट कर दे, तो this is a very good primer और ये मेरा लाइक GO TO primer है। जो नेक्स्ट प्रोडक्ट है जो कि मैं चाह कर भी इसको अवॉइड नहीं कर पाती हूँ, वो है ये LAMEL का बीबी कॉन्टूर, ठीक है। मैंने रिसेंटली आपको दिखाया था। तो ये एकदम टिंटेड क्रीम फॉर्म एक तरीके से कह सकते हैं लिक्विडी क्रीम फॉर्मूला है और ये आपका कॉन्टूर शेड है, लेकिन ये ग्रे टोन में है, ठीक है। ये प्रॉपर कॉन्टूर कलर है। अगर आपको पता है कॉन्टूर जो शेड्स होते हैं वो आपके लाइक शेडो वाले शेड होते हैं, तो उनमें थोड़ा सा पर्पल टोन, ग्रे टोन होना चाहिए, कूल अंडर टोन होना चाहिए। ये वैसा ही एकदम परफेक्ट, ठीक है। तो मैं कुछ भी यूज़ करती हूँ, मैं इसको अप्लाई करती हूँ और मुझे सच में पहले जब मैं कंटूर करती थी तो मैं बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट यूज़ करती थी, ठीक है। थोड़ा सा लगता था कि चिन दिख रहा है, थोड़ा मतलब वो शेडो नहीं बन रही, तो मुझे कई चीज़ों को मिक्स करना पड़ता था। लेकिन अब मेरे जो प्रोडक्ट की लिस्ट है खासकर कॉन्टूरिंग में वो बहुत कम हो गई है। मैं सिर्फ इसे प्लस एक प्रोडक्ट और है उसको मिला के यूज़ करती हूँ एंड that's it. ये मेरा सारा काम कर देता है और मुझे एक्चुअली इसको स्क्वीज़ भी नहीं करना पड़ता, इसमें ऑलरेडी ऊपर जितना प्रोडक्ट होता है उसी में काम हो जाता है। मतलब उतना ही मैंने अप्लाई किया, उसी को ब्लेंड किया और इसने अच्छा खासा शेडो दे देता है। मतलब अभी भी आप देख सकते हैं एक अच्छा शेडो लुक दे रहा है, ठीक है। तो वो यही है। तो अक्सर क्या होता है कॉन्टूर के नाम पे हमें वार्म अंडरटोन मिलते हैं जो कि एक्चुअली कॉन्टूर शेड नहीं होता है। तो अगर आप चाहते हैं कि आप फेस को कॉन्टूर करें, ट्रू कॉन्टूर शेड चाहिए, तो आप इसको ज़रूर बाय करिए। ये सभी पे चढ़ जाएगा क्योंकि ये कूल अंडरटोन है और एक्चुअल में ये हेल्प करेगा जो भी एक्स्ट्रा मतलब एक इल्यूजन देने में कि आपका फेस पतला है और थोड़ा बहुत जो लूज स्किन है उसको हाइड करने में मतलब हल्का सा लुक ये देगा। तो मैं इसको हमेशा यूज़ करती हूँ और बहुत ईजिली ब्लेंड हो जाता है, लाइक एकदम क्रीमी सा है तो बस ब्रश लगाई हो ये ब्लेंड हो गया एंड आपकी स्किन हाइड्रेटेड भी रहती है। ये ऐसा प्रोडक्ट है, इवन आप ऑयली स्किन है या कोई भी स्किन टाइप है आप यूज़ कर सकते हैं। तो मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया क्योंकि एक तो लिक्विड फॉर्म में और ख़ासकर ये अंडरटोन में कहीं भी जल्दी प्रोडक्ट्स नहीं मिलते, तो ये लाइक MUST HAVE है। जो नेक्स्ट प्रोडक्ट है वो एक्चुअली फाउंडेशन है और इसकी रिक्वेस्ट कई लोगों ने की, पर मैंने ऑलरेडी इसका रिव्यू किया है। मैं अगेन यहाँ पे लाइक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, आप चेक कर सकते हो। हाँ, मैंने एप्लीकेशन नहीं दिखाया है बट मैंने ऑक्सीडेशन दिखाया है। एप्लीकेशन आप यही मान सकते हैं ये इतना अच्छा है कि मैंने आज भी अप्लाई किया और मैं आराम से कभी भी इसे अप्लाई कर सकती हूँ। मैं बात कर रही हूँ मार्स फाउंडेशन की। ये न्यू मार्स का फाउंडेशन है, ये आपका हाई कवरेज फाउंडेशन है और एक्चुअली ये काफ़ी अच्छा है। और जो इसका शेड है 03 मुझे एग्जैक्ट मैच होता है, मुझे कुछ भी मिक्स एंड मैच नहीं करना पड़ता। अंडरटोन, शेड सब कुछ परफेक्ट है और इवन ऑक्सीडेशन होने के बाद भी आप देख सकते हैं जो मेरा फेस दिख रहा है वैसे ही, मतलब एक तरीके से डार्क नहीं लग रहा, मतलब फेस जैसा होना चाहिए वैसा ही दिख रहा है, जो कि काफ़ी अच्छा है। तो अगर आप मेरे स्किन टोन के हैं, बहुत ज़्यादा एग्जैक्ट स्किन टोन के हैं, तो आपको 03 लेना चाहिए, ठीक है। तो आपका फेस ऐसा ही आपको कलर दिखेगा फेस का। ये जो फाउंडेशन है थोड़ा सा थिक है, थोड़ी थिक डेंस कंसिस्टेंसी है, तो आप ब्लेंड करते हो तो आपको मीडियम कवरेज मिलता है। तो इस लाइक मीडियम टू फुल के बीच का है ये। और सीरियसली बताऊँ, एक ही कोट में आपको अच्छा खासा कवरेज मिल जाता है। स्किन आपकी ऑल the time hydrated रहती है। ये नेचुरल फिनिश देता है, हल्की सी डूइनेस है, बहुत ज़्यादा नहीं, मोस्टली आप नेचुरल फिनिश कह सकते हैं। लेकिन हाँ, आपका बेस जैसा है वैसा ही रहता है, उसके ऊपर प्रोडक्ट्स बहुत अच्छे से अप्लाई होते हैं। तो एक्चुअली काफ़ी अच्छा फाउंडेशन है, आप इसे ज़रूर ट्राई करिए। मतलब और ऑनेस्टली बताऊँ, एक बहुत ही एक्सपेंसिव फाउंडेशन है, मुझे उसका ये ड्यूप लगता है, क्योंकि ये आपको स्किन लाइक कवरेज देता है लेकिन अनडिटेक्टेबल, मतलब आपको बेटर स्किन देता है पर सारे फ्लॉस को हाइड कर देता है। तो मुझे ये बहुत ज़्यादा पसंद आया। जो नेक्स्ट प्रोडक्ट है वो एक्चुअली मॉइस्चराइज़र है और इसे मैंने पूरा यूज़ कर लिया है। ये है डॉक्टर शेठ का ceramide vitamin C oil free moisturiser and this is so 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 good. ठीक है, ये ऑयल फ्री है तो कोई भी स्किन टाइप यूज़ कर सकता है। ये seriously hydrating, pure hydrating moisturiser, मतलब अप्लाई करोगे आपको हाइड्रेशन फील होगा, एकदम से आपकी स्किन में अच्छा खासा हाइड्रेशन जाता है। इसमें विटामिन सी है जो कि बहुत अच्छा है, ऑल्सो सेरामाइड्स है, तो सारे इंग्रेडिएंट्स भी अच्छे हैं, प्राइस भी सही है। और मैंने मतलब पूरा यूज़ कर लिया, अभी भी इसमें है पर मैं इसलिए यूज़ नहीं कर सकती हूँ क्योंकि इसका अंदर से जो नोज़ल है वो टूट गया है, तो कहीं इधर उधर से मैसी हो जाता है। तो मुझे एक्चुअली इसको दूसरा मंगाना है क्योंकि अब मैं इसको यूज़ नहीं कर सकती हूँ। पर this is seriously such a good product और इतने AFFORDABLE प्राइस में। ठीक है, मैं ऐसे तो अगर मुझे मॉइस्चराइजेशन चाहिए, एक हाइलोनिक एसिड बेस्ड मॉइस्चराइजेशन चाहिए, तो मैं हमेशा न्यूट्रोजेना का उठाती हूँ इमल्शन, लेकिन ये अच्छा खासा उसे रिप्लेस कर सकता है क्योंकि आपको उतना ही ज़्यादा हाइड्रेशन मिलता है अपनी स्किन में जितना कि आपको कोई और हाइड्रेटिंग मॉइस्चराइज़र देगा। तो this is very good. जो नेक्स्ट प्रोडक्ट है जो कि मेरी वैनिटी में हमेशा रहता है और मैं हर बार इसे यूज़ करती हूँ, लाइक एवरी टाइम, चाहे मैं यूट्यूब के लिए तैयार हो रही हूँ, नॉर्मली तैयार हो रही हूँ, मतलब इसने अपनी जगह बना ली है, वो है ये कीरो का ऑल डे कंफर्ट काजल। मैंने कई बार इसका ही आपको रिकमेंडेशन दिया है। इससे पहले मैं हमेशा के ब्यूटी या प्लम का देती थी, लेकिन इसने उन सबको पीछे छोड़ दिया है। Seriously this is so good, super comfortable है, ब्लैक है, इसको ज़्यादा अप्लाई नहीं करना पड़ता। मतलब वो चीज़ होती है ना, काजल को अप्लाई करने का एक स्ट्रगल होता है कि वो दिखने लगे, उसके बाद चलिए लॉन्ग लास्ट कर रहा है वो अलग चीज़ है। ये एक ही कोट में दिखता है। इवन मेरी आईज वाटरी भी हो जाती हैं उसके ऊपर भी ये वर्क करता है। तो ये इतना सही है और मुझे ज़्यादा एप्लीकेशन नहीं करना पड़ता, मतलब हल्का सा मैंने अप्लाई किया और ये दिखता है।
ठीक है। तो मुझे ये सच में बहुत ज़्यादा पसंद है, बिल्कुल भी मेरी आइज़ को इरिटेट नहीं करता, कभी भी नहीं। और एक बार मैंने लगा दिया तो मेरे को टच नहीं करना पड़ता, ना ही टचअप करना पड़ता है, ना ही कुछ करना पड़ता है। मतलब मैंने अगर आईलाइनर अप्लाई किया तो मेरी आइज़ पे टिका रहता है। वरना अक्सर होता है कि क्योंकि मेरी वाटरी आइज़ है ना, धीमे धीमे ना काजल भी आपका डिजॉल्व हो जाता है, हट जाता है, गायब हो जाता है, पर ये नहीं होता, ये रहता है, ठीक है। आपको टाइम मिलता है, आप अच्छे से इसको स्मज आउट कर लो, लेकिन हाँ this is so good, एकदम ब्लैक है, कंफर्टेबल है और सुपर लॉन्ग लास्टिंग मैं कहूँगी। तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। मैं तो लाइक ये मेरा मोस्ट फेवरेट है, लाइक नंबर 1, और मैं आपको 100% रिकमेंड करूँगी, आप ट्राई करके देखो, ठीक है। सेंसिटिव आइज है तब भी आप इसको आराम से यूज़ कर सकते हैं। जो इस प्रोडक्ट है इसके बारे में आप लोग हमेशा पूछते हैं एंड इस बार मैं यहाँ पे फाइनली बता रही हूँ। अगर आप एक अच्छा MAKEUp ब्लेंडर ढूंढ रहे हैं, MAKEUp स्पंज ढूंढ रहे हैं, तो जो मैं हमेशा अब यूज़ करती हूँ, मतलब लाइक मुझे लगता है ये जितने भी मेरे पास स्पंज उनमें BEST है, ये है PRAUSH का MAKEUp स्पंज, ठीक है। पहले मेरे पास था बहुत टाइम से, मैंने यूज़ नहीं किया था, पर जब से मैंने यूज़ किया है मैं इसी को ही यूज़ करती हूँ। मैं इसको जितनी बार भी यूज़ करूँ ये बहुत कम प्रोडक्ट्स होता है। आप देख सकते हैं ये आपको इतना गंदा लग रहा है तो वो इस बार का नहीं है, ये पिछली बार भी मैंने यूज़ किया था। मतलब मेरे को ऐसा नहीं है कि हर दूसरे तीसरे दिन इसको धोना पड़ता है, मतलब बहुत ही कम प्रोडक्ट सोखता है, गंदा जल्दी नहीं होता। और इवन आप इसको बार बार यूज़ करते हैं तो वो होता है ना कि पिछला प्रोडक्ट कभी कभी आपका फेस पे आ जाता है, मतलब उतना अच्छा सा बेस नहीं होता, आपको धोना पड़ता है स्पंज, क्योंकि previous product की वजह से वो लुक नहीं बन पाता। लेकिन इसके साथ ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये इतने अच्छे तरीके से ब्लेंड करता है, एक तो जल्दी ब्लेंड करता है और मैं इसे आराम से यूज़ कर सकती हूँ, मेरे को टेंशन नहीं रहता कि धोना है। हाँ धोना चाहिए आपको, दो से तीन यूज़ के बाद आपको धोना चाहिए, लेकिन ये स्टिल इतनी क्लीन कंडीशन में रहता है कि धोने की जल्दी नहीं रहती। And this is so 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 soft, ये सीरियसली वर्थ the money है। हाँ I know हल्का सा महंगा है कि महंगा है, ठीक है, लेकिन अगर आप स्ट्रगल कर रहे हैं एक अच्छा MAKEUp स्पंज में, जो कि मुझे पता है बहुत से AFFORDABLE के नाम पे उतने अच्छे ब्लेंडर नहीं मिलते हैं, मैंने भी बहुत से ख़रीदे हैं, बहुत से बेकार पैसे वेस्ट गए हैं, लेकिन अगर आप एक ढंग के MAKEUp ब्लेंडर में स्पेंड करेंगे तो आपका 2 से 3 साल तक चलेगा, बिलीव मी 2 से 3 साल तक चलेगा। अच्छी क्वालिटी वाले जो होते हैं वो फटते भी नहीं है, नहीं तो जो बहुत ही ख़राब क्वालिटी वाले होते हैं धोते धोते भी आपके फटने लगते हैं, निकलने लगते हैं। अच्छी क्वालिटी वाला आपका रहेगा, सालों साल रहेगा। तो एक बार इन्वेस्ट करना आपका बनता है, मतलब आप कर दो तो आपके साल तक चलेगा। और अगर आप बहुत सस्ते में जा रहे हो तो चलिए अभी तो आपको सस्ता लग रहा है, लेकिन कुछ ही टाइम बाद वो फटने लगा या ख़राब हो गया, ठीक है, तो ऑब्वियसली आपको दोबारा ख़रीदना पड़ेगा। तो this is so good, मैं इसे ही यूज़ करती हूँ, मैं ये आपको 100% रिकमेंड करूँगी, ठीक है। आप आराम से जैसे इसको पानी में भिगोएंगे ये इस साइज़ का हो जाएगा, जो कि काफ़ी बड़ा साइज़ है। This is so much spongy, आप देख सकते हैं सुपर स्पंजी है। जो नेक्स्ट प्रोडक्ट है वो है इनसाइट प्रोफेशनल का एयर ब्लश। फिलहाल कहूँ तो इतने सारे ब्रांड्स के ब्लश अब आने लगे हैं, हर डिफरेंट डिफरेंट टाइप के अभी भी NEW LAUNCH हुए हैं। मतलब मैं तो थक चुकी हूँ लेते लेते, हर बार मुझे नया ब्लश दिखाना पड़ता है। लेकिन कुछ कुछ ब्लशेस होते हैं जो कि अपनी जगह बना लेते हैं, मतलब टॉप में आ जाते हैं आपके और आपके फेवरेट बन जाते हैं। ये उसमें से एक है। ये सीरियसली बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, लॉन्ग स्टेइंग है, सुपर क्रीमी है, इन सेकेंड में ब्लेंड होता है, पर आपके फेस पे हाइड्रेशन रहता है, स्टिकीनेस नहीं रहता। नॉर्मली मैं एकदम से क्रीमी ब्लश अप्लाई करने में मुझे कभी कभी लगता है, डर लगता है कि वो मेरा बेस ना ख़राब कर दे, लेकिन ये बेस आपका नहीं ख़राब करता और ये दिखता है, इसका अच्छा खासा पिगमेंट है, आपको ढेर सारा नहीं अप्लाई करना पड़ता, थोड़ा इसे अप्लाई करोगे आपको पिगमेंट दिखेगा, ईजिली ब्लेंड होता है एंड जो बहुत ही फ्लॉलेस तरीके से इसकी फिनिश होती है, जो ब्लेंडिंग है ना वो बहुत अच्छी होती है। तो ये कुछ ऐसा दिखता है, आप देख सकते हो, बहुत प्यारा शेड है। ये है पिंक वैलेंटाइन, ठीक है। और मैं ऑनेस्टली कहूँगी आपको इसे ट्राई करना चाहिए। लाइक ये अच्छे खासे महंगे महंगे जो आपके आते हैं क्रीम ब्लश, उनको टक्कर देता है। इसका क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, मुझे सच में पसंद है। और इसमें आपको हर टाइप का शेड मिल जाएगा, even for darker skin tone के लिए भी आपको शेड मिल जाएगा। तो ये वर्थ the product, आपको इसको ट्राई करना चाहिए। इसको अप्लाई करेंगे तो ये आपके अच्छे खासे जो महंगे ब्लश है ना उनकी भी छुट्टी कर देगा। जो नेक्स्ट है वो है लिपस्टिक। वैसे मेरे पास बहुत सारे ऑप्शन है, लेकिन आज मैं एक ऑप्शन शेयर कर रही हूँ। ये वो लिपस्टिक है कि मैं चाह के भी इसको इग्नोर नहीं कर पाती और मुझे कहीं भी जाना होता है, कुछ भी करना होता है, मैं हमेशा इसको उठा के कर लेती हूँ। वैसे मेरे पास सिर्फ दो शेड है और उन्हीं दो शेड में मेरा काम हो जाता है। मैं बात कर रही हूँ ये मार्स की non transfer butter stick lipstick. ये सीरियसली अमेजिंग है, ठीक है। अप्लाई कर दिया, ये आपके लिप्स पे रहती है, ट्रांसफर प्रूफ है, स्मच प्रूफ है, सुपर क्रीमी, एकदम बटर की तरह ग्लाइड होती है और अप्लाई करने के बाद भी आपके लिप्स जो है मॉइस्चराइज रहते हैं, जो मॉइस्चराइजेशन है वो नहीं जाता, भले ये ट्रांसफर प्रूफ भी हो जाए, तो बहुत कंफर्टेबल रहता है। वैसे आजकल जो होते हैं लिप्स बड़ी जल्दी चैपी हो जाते हैं, मेरे भी हो जाते हैं, लेकिन अगर मैं इसको अप्लाई करती हूँ ना तो भले वो जितने भी चैपी हो, ड्राई हो, लेकिन तब भी मुझे कंफर्ट लेवल मिलता है। वरना भले बाकी लिपस्टिक हैं आपकी ट्रांसफ़र प्रूफ भी है, लेकिन जब वो ड्राई होती हैं तो उतना कंफर्ट नहीं रहता है। यहाँ पे मॉइस्चराइजेशन मेंटेन रहता है और मुझे ये सच में बहुत ज़्यादा पसंद है। Like this is my favourite, ठीक है। गो टू शेड रहता है, सामने रहता है, जब भी कुछ लगाना होता है मैं इसी को लगाती हूँ। ये है शेड एवरीडे न्यूड। इसका एक और शेड है मेरे पास, पर नाम याद नहीं, पर मैं सॉस डाल दूँगी। पर हाँ, इतना कहूँगी कि वैसे बहुत सारी अच्छी अच्छी लिपस्टिक आई हैं, मुझे पसंद भी हैं, मैं यूज़ भी करती हूँ, लेकिन फिर भी एक जो हो जाता ना FAVOURITES में एड ऑन कि हाँ ये तो है ही है, तो ये लिपस्टिक मेरी सच में फेवरेट है। जो लास्ट प्रोडक्ट है वो है ये nail paint. मैंने जब भी इन्हें अप्लाई किया, आप लोगों ने हमेशा पूछा है कि कौन सा nail paint है, कौन सा nail paint है। बाय चांस इस बार ये OPI नहीं है, मैं बात करूँ सेरी के nail paint की। एंड सीरियसली इतने अच्छा फॉर्मूला, इतने गॉर्जियस शेड इसमें मिलते हैं कि मैं भी लाइक शॉक थी। ठीक है, ये जो है सेरी का कलर फ्लर्ट वाला जो रेंज है, इसमें आपको इस टाइप के शिमर वाले nail paint मिलते हैं और बहुत ही अच्छा शेड मिलता है। इसमें मेरे पास दो शेड है, एक तो आपने ऑलरेडी देखा है रोज़ करके, जो कि एकदम पिंक शैम्पेन शेड है, बहुत खूबसूरत शेड है। एंड दूसरा है ये एम्बलिश्ड, ये एकदम आपका ब्रॉन्ज गोल्ड टाइप का शेड है, बहुत खूबसूरत है। आप जैसे अप्लाई करते हो ना, आपके पूरे नेल्स रिफ्लेक्ट करने लगते हैं। जो रिफ्लेक्शन है वो इतनी हाई क्वालिटी का है कि मैं आपको क्या बताऊं, ऐसे लगता है पता नहीं कितना ही महंगा nail paint लगा लिया ये आप कहाँ पार्लर से लगा के आ रहे हो। तो आपको इन्हें ज़रूर ट्राई करना चाहिए। वैसे भी FESTIVAL और WEDDING सीजन आ रहा है, तो ये जो है nail paint का रेंज ना, ये BEST है। आपने एक बार ऐसा शेड, कोई ऐसा ही शेड ले लीजिए गोल्डन टाइप का, ये तो आपके सारे कपड़ों पे काम कर जाएगा, आपको बार बार चेंज नहीं करने की ज़रूरत है। तो ये मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। और दूसरा जो इसका है सेरी बोल्ड करके जो कलेक्शन है, उसमें भी आपको बहुत अच्छे शेड मिलेंगे। मैंने ये शेड बाय किया था, this is like mustard yellow, और मैं सच बता रही हूँ ऐसा शेड मेरे पास कभी नहीं था और मिलता भी नहीं, हमेशा येलो शेड मिलता है। मुझे खुद अपने नेल्स इतने ज़्यादा लाइक हाई क्वालिटी लग रहे थे ना, मतलब नेल्स इतने खूबसूरत लग रहे थे, मैं ही OBSESSED हो गई थी। और जब भी मैंने इसको लगा के कोई भी क्लिप की है ना, सबने सिर्फ nail paint पूछा है। और ये ऐसा शेड है कि आप इवन डस्की स्किन टोन हो या फेयरेस्ट स्किन टोन हो, सबके हाथ ना बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगेंगे। एकदम ही यूनिक शेड है। इस टाइप का आपका जो येलो है ना, वो हर कॉम्प्लेक्शन को सूट करेगा, तो आप ट्राई कर सकते हैं। ये है shade macaroon. So guys, this was the video. I hope आपको पसंद आया होगा। ये मेरे फेवरेट प्रोडक्ट्स थे, वैसे और भी हैं जो कि मैं शेयर करती रहूँगी, पर हाँ ये मेरे GO TO products है जो कि मैं हमेशा यूज़ करती हूँ, आज भी यूज़ किया है। तो अगर आप इन प्रोडक्ट्स को बाय करना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हैं, मैं links दे दूँगी। ऑल्सो एक इंपॉर्टेंट चीज़ ज़रूर मैं बता दूँ, जब भी मैं शॉर्ट डाली हूँ, यूट्यूब शॉर्ट डाली हूँ, तो लोगों का अक्सर मैसेज आ रहा है कि लिंक क्लिक नहीं हो रहा, लिंक क्लिक नहीं हो रहा। तो मैं आपको बता दूँ कि यूट्यूब ने हटा दिया है कि यूट्यूब शॉर्ट पे आप क्लिकेबल links नहीं डाल सकते हैं, ठीक है, मतलब नहीं डाल सकता, ना ही आपके मैसेज में जाएगा, ना ही आपके डिस्क्रिप्शन में जाएगा, कहीं भी नहीं जाएगा। तो जो लिंक है वो अब क्लिक नहीं हो सकता, तो आप डायरेक्ट साइट पे नहीं जा सकते हैं। तो यूट्यूब हटा चुका है लाइक लास्ट मंथ ही से हट चुका है, तो उसमें मैं कुछ नहीं कर सकती हूँ। मैं लिंक सही डाल रही हूँ पर वो क्लिक अब नहीं हो सकते हैं क्योंकि ये चीज़ हट चुकी है, तो आपको कॉपी पेस्ट करना पड़ेगा। नहीं तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे मैं आपको डायरेक्ट लिंक प्रोवाइड कर दूँगी। सो यस, सो गाइज, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बाय।